आई स्मृतिरानी जी पाख हो गई, आहे मौन हो गई, जब कुछ होता जो बड़ा ताल ठोकने लगती हो, कहा हो, अरे सर्म आनी चाहिए तुमको इस्मृतिरानी चुलू भर पानी में डूप मरना चाहिए, तुमने साबित किया फिर एक बार, तुम महिला के नाम पर कलंक और दबा दोनों हो, चुलू भर पानी में कहीं जाके डूप के मर जाओ, अगर तुम बोल नहीं सकती हो कुछ, तुम्हें भी सत्ता का गुरूर है, सत्ता का नसा है, ये नसा उतरेगा एक दिन, सजा तुम्हें मिलेगी इसकी एक दिन, जिनोंने बंदूक की नोग पर, एक आसे वो दुर्वीन क्यों नहीं लेते, जिससे तुमको ये दिखाई दे जाए, अरे सर्म आनी चाहिए प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी, ये टीबी वाले फरजी, एंकर जो भेडिया के रूप में एंकर बने बैठे हैं, पुरी तरीके से बेडिया बन चुके हैं, इस समा इसकार मैं उर्जा और आप देख रहे हैं, जनित अवाज, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश को महिलाओं के लिए सबसे सुरक्षित जगा मानी जाती है, वहीं पे बी एचु यानी बनारस हिंदु उनिवर्सिटी में एक लड़की का गैंग रेप किया जाता है, और जो गै इसे मामले सामने आ रहे हैं, वहीं दूसरी तर प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जी लक्षे दीप में डुपकी लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं, इसी चीज़ पर बातचीत करने के हमारे साथ मौजूद है, गोपाल तिवारी जी, सर्क्या कहेंगे इस चीज़ को लेक नारा देने वाली, नारियों की सुरक्षा करने का धकोशला करने वाली पार्टी, जब उनकी ही पार्टी के लोग, उनकी ही पार्टी के पदादिकारी, और खासकर प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जिस छेतर से लोकसवा चुनाओ लड़ते हैं, उस लोकसवा चुनाओ के पदादिकारी मतलब नरेंद्र मोदी की डिरेक्टी टीम के लोग जब महिलाओं के साथ शोशड करते हैं बंदूग की नोक पर सत्ता के पावर में सत्ता के गुरूर में जब दुरियोधन बनकर दुस्षासन बनकर उनका चीर हरन करते हैं गैंगरेप करते हैं उनके कपड़े उतरवाते हैं और देश का प्रधान मंत्री चुप रहता है कितनी दुर्भाग की बात है कितना निरलज प्रधान मंत्री है यह और यह मैं नहीं कह रहा हूँ यह उस पीडिता के परिवार के लोग उस समाच के लोग कह रहे हैं अरे जिस छेतर ने आपको थे आपकी पार्टी के पदाधिकारी थे आपके सोचल मीडिया का कोई सयोजक था कोई मीडिया के कनवेनर कोडिनेटर था सक्षम पटेल अवसेख चोहान कुनाल पांडे और वो पकड़े ना जाएं गैंग रेप करने के बाद आपने उनका मद्द प्रदेश चुनाओं में भेज़ दिया भलत कार करने वाले लोग गैंग रेप करने वाले लोग मद्द प्रदेश में दो महीने घुमते रहे चुनाओं परचार में रहे आपकी अहम मीडिकों का हिस्सा रहे वो कभी स्मृती रानी के साथ मीटिंग हो रही है कभी अमिसा के साथ मीटिंग हो रही है कभी योगी अधितनात के साथ मीटिंग हो रही है कभी अंदुराग ठाकुर के साथ मीटिंग हो रही है कभी जेपी नड़ा के साथ मीटिंग हो रही है कभी सुतंतर देव सिंग के साथ मीटिंग हो रही है हर उस बड़े नेता के साथ मीटिंग हो रही है और हैं कौन मीटिंग? ज्याइन करने वाले बरतकारी, जिन्होंने बंदुक की नोग पर एक लड़की की इज़त लूट ली, उसको नंगा करके ख़़ा कर दिया बंदुक की नोग पर, और प्रधान मंतरी अभी तक चुपे हैं, इस मरती राली खिलकलाते हुए फोटो की चा में, जब कभी भी किसी महिला के साथ अत्याचार होता था, याद करो निर्भया का वो कान, दिल्ली की ये शड़के भर गई थी, सरकार किसकी थी, कॉंग्रेस की, जैसे ही उसके खिलाब बिगल बचा, उसे न्याय किया कि नहीं किया, बहुत कम लोगों का पता है कि राउल मोटे पदादिकारी थे, जिन्होंने गैंग रेप किया, अरे जब ब्रजभूशर जैसा इनसान हमारे देश के मान सम्मान के साथ सोशड करता है, साक्षी, मलिक, बिनेज, बोगाट, इन तमाम हमारी बेहन बेटियों के साथ सोशड करता है, उसको ये बचाते हैं, कोल्दी अगर कोई कॉंग्रेस का कोई लड़का होता, कॉंग्रेस से जुड़ा हुआ कोई होता, अब तक तो ये जाने कितने हार पार, ताल ठोक, दंगल, हल्ला बोल कर चुके होते, अभी मैं पूछना चाहता हूं, तमाम इन फरजी, एंकर जो भेडिया के रूप में एंकर बने बैठे हैं, पुरी तरीके से बेडिया बन चुके हैं, इस समाच के लिए, इस देस के लिए, कितने इन्होंने ताल ठोक किये, कितने हल्ला बोल किये, कितने अबला केंड़ बाइट किये, कितने हार पार किये, एक भी नहीं किया, यह दर्शाता है, कि तुमें इस देस की बह बात करने वाला एक सक्स जो नरेंद्र मोदी के रूप में दुरुभाग्य बस किसी तरीके से इंदुस्तान की गद्धी पर बैठा है तुम सब उसके चंड़ चुमक दास पन चुके हो दियनाच उसके जूतिया चाटने का काम करते हो तो सवाल यही उठता है नहीं कि जब सत्ता पे दस साल से जो इस सरकार बैठी है इसी के लिए मतलब यह सत्ता पे बैठी है और इसी में महिला सुरक्षी ती नहीं है तो आम आदमी कहा जाएगा मैं बिल्कुल साप कर रहा हूँ आप करपना करके देखिए कि आज हम कहां से कहां आकर खड़े हो गए हमने जिनके हाथों में सत्ता सौपी थी कि आएंगे तो कुछ अच्छा करेंगे लेकिन जो अच्छा था उसमें तो कुछ अच्छा नहीं कर सके लेकिन जो अच्छा थ उसको इन्होंने खतम करने का काम जरूर किया आज हमारी बहन बेटिया असुरक्षित किसे हैं बुंडा मवालियों से असुरक्षित नहीं है भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरताओं से इनके विधायकों से भारतिय जन्ता पार्टी के सांसदों से भारतिय जन्ता पार्टी क कानून बनाये जाते हैं इस्थापित किये जाते हैं उस विधान सभा में बैट करके इनके लोग पॉर्ण मुवी देखते हैं इसका मतलब इनका चरित्रिस पश्ट दरसाता है और ये जो लड़के जिन्होंने गैंग रेप किया भी अच्चु में ये भारतिय जन्ता पार्ट से पहुचते हैं मीटिंग जोईन करते हैं बातचीत करते हैं और लगातार फेस्बुक पे अपडेट करते हैं आप से हमें प्रेणा मिल रही है आप से हमें प्रोसान मिल रहा है आप से हमें उस्था मिल रहा है इसको मागे ले करके जाएंगे क्यों भाई सक्चम पटेल तुम्हारा ताल ठोकने लगती हो कहां आप अरे सर्मानी चाहिए तुमको इस प्रतिरानी चुलू भर पानी में डूप मरना चाहिए तुमने साबित किया फिर एक बार तुम महिला के नाम पर कलंक और धबा दोनों हो चुलू भर पानी में जाकर डूप के मर जाओ अगर तु तुमरे इप दादिकारी बंदूक की नोक पर इस उंदुस्तान की सबसेश्च सेफ इनुवर्सिटी विस्विध्याले में जाकर के एक महिला के साथ गैंग रेप करते हैं उचके कपड़े उतरवाते हैं बंदूक की नोक पर इंसानियत को सर्मसार करते हैं क्या उनके चाहिए प्रधान मंतरि ननंदर मोदी याद रखना अधर्म जब सर चड़कर के बोलता है तो इंसान अंधा हो जाता है तुम्हें भी सत्ता का गुरूर है सत्ता का नसा है यह नसा उतरेगा एक दिन सजा तुम्हें मिलेगी इसकी एक दिन धर्म की विजय होगी जूठारे सच जीतेगा लेकिन दुख सिर्फ इस बात का है मुझे कि जब तक यह होगा तब तक तुम हमारे इस हिंदुस्तान का बहुत नुपसान कर चुके होगे हमारे इस हिंदुस्तान की बुनियादी जड़कों ला चुके होगे याद रखना नन्रमोदी यह देश तुमें कभी भी माफ नहीं करेगा वो तमाम बैटियां जिनकी इजत जिनकी आबरु लूटने का काम तुमारे पदाधिकारियों ने मंत्रियों ने विधायकों ने सांसदों ने किया है और हर उस बात पर तुम मौन रहे गए तुम्हें च्छमा नहीं करेगा याद रखना इस बात को बहुत बहुत शुक्रिया रिए किस तरीके से जो सत्ता में बहटी भाजपास सरकार है महिलाओं के साथ किस तरीके का यौन उत्पीडन करते हैं ब्रिजबूशन की ही बात कर लिजए उसके बाद अब ये गैंग रेप का मामला सामने है जिसमें जो तीन आदमी है वो भाजप के वोट बेंग में इनके हाथ में आ सके आपकी इसमें क्या रहा है हमें कमेंट वॉक्स में जरूर बढ़ाएं